Hi friends, myself doctor Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कंडीशन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है high cholesterol. मैं आपको बताऊँगी कि ये क्या होता है, इसमें क्या क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कोलेस्ट्रॉल एक तरीके का फैटी और वैक्सी सब्सटेंस होता है जो पर्सन के ब्लड में प्रेजेंट होता है और ये नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए बॉडी को चाहिए। इसका नॉर्मल जो एक लेवल होता है वो ब्लड में 200 हंड्रेड एम जी पर डी एल से कम होना चाहिए। लेकिन अगर किसी भी रीज़न के वजह से ये ब्लड कोलेस्ट्रॉल का लेवल अगर बढ़ जाता है तो उसी को high cholesterol कहा जाता है। high cholesterol में पर्सन को वैसे नॉर्मली कोई सिम्टम्स नहीं आते, लेकिन कई बार ये एक्सीडेंटली डायग्नोस हो जाता है। जैसे अगर आप अपना ब्लड टेस्ट कराते हैं तो उसमें आपका जो कोलेस्ट्रॉल का लेवल है वो हाई आ सकता है। अगर किसी पर्सन की बॉडी में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ता है तो सबसे पहला जो इफ़ेक्ट है वो उनकी आर्टरीज़ में आने लग जाता है। ये जो कोलेस्ट्रॉल है ये आर्टरीज़ में इकट्ठा होने लग जाता है, जमा होता है, जिसके वजह से आपका जो ल्यूमन है आर्टरीज़ का वो पतला हो जाता है और वहाँ पे ब्लड फ्लो कम होने लग जाता है, जिसके वजह से पर्सन को हार्ट डिजीज़ हो सकता है। अगर किसी पर्सन की बॉडी में high cholesterol की कंप्लेन है तो उनको कई सारे सिम्टम्स आते हैं, जैसे कि उनको चेस्ट में पेन हो सकता है, ऐसे पर्सन को शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ की कंप्लेन हो सकती है, ऐसे पर्सन को कोरोनरी आर्टरी में कई बार ऑक्लूशंस भी हो सकते हैं। कंप्लीट ऑक्लूशन होने के वजह से उनको हार्ट अटैक आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा अगर कई बार पर्सन का जो ब्लड सप्लाई है वो ब्रेन तक नहीं हो पाता है तो ब्रेन डैमेज भी हो सकता है। अब मैं आपको कुछ Homeopathic मेडिसिन बता देती हूँ जो आप high cholesterol जैसी कंप्लेंट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेडिसिन जैसे कि आप एलियम सटाइवम थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये मेडिसिन आप high cholesterol के लिए यूज़ कर सकते हैं। एलियम सटाइवम मेडिसिन पर्सन की बॉडी में जो कोलेस्ट्रॉल है उसके लेवल को कम करता है और अगर किसी पर्सन को हाई ब्लड प्रेशर की कंप्लेन है तो उसको भी क्योर करने में हेल्प करता है। इसके अलावा अगर किसी पर्सन की आर्टरीज़ में कोलेस्ट्रॉल जमा हो चुका है जिसके वजह से ब्लड फ्लो कम हो रहा है तो उसको इम्प्रूव करने के लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप कैलकेरिया कार्ब थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। कैलकेरिया कार्ब थर्टी मेडिसिन उन लोगों के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है जिन लोगों का बॉडी वेट बहुत ज़्यादा होता है। अगर आप बहुत ज़्यादा ओबेस्ड है, आपका बॉडी वेट कंट्रोल में नहीं रहता है और बढ़ता ही जा रहा है तो आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। Calcarea carb medicine body fat को कम करने में हेल्प करता है। इसके अलावा अगर आपकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ता ही जा रहा है तो उसको कंट्रोल करने में हेल्प करता है। इसके अलावा आप बराइटा म्यूर थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये मेडिसिन ज़्यादातर ओल्ड एज के लोगों के लिए इफेक्टिव है। अगर किसी पर्सन की एज बहुत ज़्यादा है और उनकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ता ही जा रहा है ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल के लेवल बढ़ने की वजह से अगर किसी पर्सन को ब्रेन रिलेटेड कंप्लेन हो रही है, जैसे कि उन्हें हेडेक होना, वर्टाइगो होना, बहुत ज़्यादा उन्हें चक्कर आते हैं, तो ऐसी कंप्लेंट्स के लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप क्रेटेगस थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये मेडिसिन उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है जिनको high cholesterol की वजह से जो ब्लड सप्लाई है वो कम हो चुकी है। अगर किसी पर्सन की हार्ट मसल्स बहुत ज़्यादा वीक हो चुकी है, ब्लड सप्लाई प्रॉपरली नहीं हो पा रहा है हार्ट तक, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये मेडिसिन पर्सन की जो वीक मसल्स है हार्ट की, उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। इसके अलावा ये मेडिसिन कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट्स को डिज़ोल्व करने में भी हेल्प करती है। सो फ्रेंड्स, ये थी high cholesterol की फाइव बेस्ट मेडिसिन जो आप यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.